ही गाइस वेलकम टू माई चैनल अजगे हमारा जो वीडिया है वो है कि मुंगफली खाने के क्या क्या फायदे होते हैं मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगी सर्दियां स्टार्ट हो चुकी हैं सर्दियों में मुंगफली किसी ना किसी तरीके सब काटते हैं गजक के सब्सक्राट में इस होत OUR ना फिरदे उस पिर ना कॉ इस तरीच फिरा करें मुंगफली कृते हैं बहुत सारे तरीके हैं मुंगफली खाने के और यह आप ऐस वालें 2 अच्छा झाएं को उ माछै यह करने मार्केट में जाएंगे कहीं यह नहीं हुढ़करदे आपको ख succeeds स्टार्ट करते हैं इसके क्या-क्या फायदे होते है आप ने बढ़े वजुगों को देखा होगा कि गुड़ और मुंँंख फले खीलाएं बच्छों को सड्डियों में वो बस ना Saturday के लिए तो मुंगफली खाने से क्या होता है हमारी ज्मारी दिल प्रोब्लम्स होती हैं हमारे दिल से जूड़ी भी बहुत साइड प्रोब्लम्स होती हैं अगर आपका दिल हैल्दी रहेगा तो आपको जो भी दिल की प्रोब्लम है वो कभी नहीं होगी तो हमारी जो मुंग्फली है वो हमारे दिल को हैल्दी रखती है और दिल से जूड़ी बिमारिया का खत्रा कम करने में उनकी मदद करती है या फिर खत्रा कम हो जाता है मुंगफली खाने से तो एक फाइदा इसका ये भी है कि मुंगफली हमारे दिल को हेल्दी रखती है खाने से तो इसे सर्दियों में जरूर खाएं मुंगफली को क्या आपकी दिल को हेल्दी र क्योंकि मुंगफली है वो हमें खून बढ़ाती है आप गुड़ और मुंगफली खाएंगे तो दोनों ही आपके बलड बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है सरदियों में गुड़ और मुंगफली बच्छों को जरूर देना चाहिए आप चाहिए उन्हें जो गजक होती है चक्की बना के दे सकते हैं चिक्की बना सकते हैं वो खा लेंगे अब कैसे भी दे लेकिन उनको मुंगफली और गुड़ खिलाएं उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा सरदी के टाइम में एक तो बलड बढ़ेगा उपर से वो बेमारियों से सरदियों में जैसे बच्चो में हार्मोन्स के विकास के लिए अच्छा होता है हार्मोन्स चुचारू रूप से चलते हैं हार्मोन्यम का विकास होता है हार्मोन्स का विकास होता है इसे मुंगफली खाने से तो सबी को मुंगफली खाने चाहिए बच्चे हों बड़े हों बुजूर्गों सबी को खिला होती है जोऊंे दर्द नहीं होता है इसमें कैलिशियम के साथ इसे आइरेन जिंक पाया जाता है इससे आपको खाने से टाकत मिलती है आपकी हडिय मदबूत होंगी बैस्टूंग Casey हमस्बूत होंगी और यह विटामिन ए और विटामिन बेसिक्स भी होता है इसमें तो खाना बहुत फाइदे मंद है आपके लिए तो ज़रूर खाना चाहिए इसको नेक्स फाइदा आपका है कि मौंगफली खाने से खून में केलिस्ट्रोल का स्तर है वो ठीक रहता है केलिस्ट्रोल को कम करती है करता है उनको बढ़ने नहीं देती है तो आपके मौंगफली के आप बहुत सारे फाइदे होते हैं आप इन्हें खाएंगे तो आपकी बोड़ी में खुद आपको पता चल जाएगा कि इतने फाइदे मन होती है मौंगफली सर्दियों के टाइम में सस्ती और आराम से मार्क होती है उसको ठीक करती है आपकी पाचन शक्ती को दुरूस्त करती है आप सर्दियों में मौंफली खाएंगे क्योंकि तो आपका बहुत अच्छा पाचन शक्ती चलती रहेगा आपकी पेट से जो भी जुड़ी प्रोब्लम से वह आपको नहीं होंगी चाहे पेट से लाके रिख लिए मौंफली की ठाजे को भाचर हे लागते हैं या फिर बाजार से शेक्षिक हूई ह Kiss को मौंफली काने से क्या होता है आपके बौडी में गर्मात बनी रहती है जिससे आपको सर्दी में सर्दीtes अचा का स Valve gonnaफार खवार शाषवस की तो इसके लिए मोंफली खाओंगे तो यह बेस्ट ओप्शन है अपके लिए कि आपके बाδी में के अपको गर्मात करके आपको आपके बादी में बनाए रखेंगा ama that वो आपके लिए क्योंकि एसकी अहींकि ड्राय हो जाती है इसके लिए आपके लिए palli के लिए best option है यही है, आप जो भी घर ऐल यूजि़ करते हैं, आप जो भी घर में ओयल यूजि़ करते हैं inbox